मानिन्य नियायालय और प्रिशासनिक रोक के बाद भी खनन माफिया कुछ न कुछ दाव पेच अपना कर अवैत तरीके से बालू का खनन कर रहे हैं परिशानी तब हो जाती है जब अवैद खनन कर रहे वाहन किसानों के खेतों से होकर गुजरते हैं और फसलों को बरबाद कर देते हैं आखरकार परिशान ग्रामिरों ने अवैद बालू परिभान का वीडियो बनाया और प्रशासन को भेज दिया देखें पूरी खबर परिशान है तो वो हैं इस छेत्र के किसान क्योंकि खनन कर रहे ट्रक वा मशीने किसानों की खेती खराब कर देती हैं इन्हें रोकने वाले किसानों को जानमाल की धंगी दी जाती है इनसे परिशान होकर मौरानी पूर तहसील छेत्र के अंतरगत आने वाले ग्राम खतौरा के ग्रामिरों ने जिला धिकारी सहित उच्चा धिकारियों को एक शिकाई इस पत्र में ग्राम खतौरा में हो रहे अवैद तरीके से बालू खनन को रोके जाने की मांगी गई है इसके साथ ही सबूत के तौर पर ग्रामिरों ने मोबाइल के कैमरे से बनाई गई खनन की वीडियो सीडी भी संलगन कर भेजी है गिरामीनों ने माफियाओं की छुपकर खनन करते हुए वीडियो बना ली ग्रामीनों ने बताया कि बालू का खनन गाओं के ही दबंग व्यक्ति द्वारा मशीनों के द्वारा असलाहा के बल पर गलत तरीके से की जा रही है 10-20 व्यक्ति बंदूकों को लेकर घूमते रहते हैं अगर कोई व्यक्ति शिकायत करता है तो वो जान माल की धमकी देता है जब कोई सरकारी अमला अवलोकन के लिए जाता है तो चालाक खनन माफिया पास में सटे मध्य प्रदेश वाले छेत्र में मशीनों को छुपा देते हैं जिससे अवलोकन करने वाले अधिकारी खाली हाथ वापस आ जाते हैं सरक किसानों की खेतों से जबरान बालू के ट्रेक निकाले जा रहा है उनको धंकाया जाता है असलाधार गुंगते हैं धमकी दे करके उनके खेतों से जब इंट्रेक्टर निकालते हैं और एल एंटी और ट्रैक मसीन सब और अगर प्रिसासन जाता है कोई अतकारी तो यह लोग मत्पिदेश में एल एंटी और मसीने गुशा लेते हैं किसानों का कहना है कि बालू घाट के पास लगे हुए खेतों को नुकसान पहुचाया जाता है जिससे गरीब किसानों को काफी नुकसानवा परिशानी हो रही है अवैधानिक तरीके से कराए जा रहे बालू की खनन को रोका जाना आवश्यक है अगर कोई व्यक्ती शिकायत करता है तो उसके खिलाफ फर्जी मुकदमा लिखवाए जाने की धंकी दी जाती है दिये गए प्रात्ना पत्र में दबंग लोगों के विरुद्ध कानूनी कारवाही कर अवैध खनन को रोके जाने की मांगी गई है निउस बंदेल खंट के लिए मुगरानी पुर से रवी परिहार की रिपोर्ट